Hello my dear students, inevitable Gyan में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है Abhishek yadav और मैं आप सभी लोगों को Fitter के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन दूँगा। Fitter का जितना आपका सिलेबस है, ट्रेड थ्योरी का जितना सिलेबस है, मैं सारा आपको कंप्लीट करवाऊँगा। आज से मैं ये सीरीज शुरू करने जा रहा हूँ जिसमें कि सारे टॉपिक्स आपके कवर किए जाएँगे। जितने भी टॉपिक्स हैं आपके सब वन बाय वन सारे के सारे मैं कवर करूँगा। तो आप लोगों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, चाहे वो कोई सा भी एग्जाम हो आपका, किस टाइप का भी जो भी Fitter से रिलेटेड एग्जाम है आपका, ITI से रिलेटेड और Fitter ट्रेड से रिलेटेड जो भी आपके एग्जाम्स हैं वो सारे क्लियर होंगे। तो आप लोग बस सारे वीडियोस देखिए और आपका कोई भी डाउट नहीं होगा। मतलब आपके सारे टॉपिक्स कवर कर दिए जाएँगे, सारी की सारी चीजें जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं, जो आपके लास्ट ईयर के क्वेश्चंस हैं उसको भी सॉल्व करेंगे। और जितने भी एग्जाम्स हैं आपके ग्रुप डी के हो गए या उससे ऊपर के जो भी एग्जाम, टेक्निकल एग्जाम्स हैं, जेई के एग्जाम्स हैं, जिसमें कि आपका Fitter का जितना भी रिलेटेड टॉपिक्स आते हैं सारा का सारा आपका कंप्लीट हो जाएगा। केवल और केवल आपको क्या करना है, बस ये करना है कि आपको कोई भी क्लास मिस नहीं करनी है। Okay, so let's start now. Okay then my dear students, चलिए शुरू करते हैं। ओके, तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है measurement and measuring tools. Okay, देखिए जब भी हम वर्कशॉप में कार्य करते हैं या किसी जॉब को या किसी पार्ट को बनाते हैं तो हम उसकी पार्ट को बनाने के लिए हमें उसकी क्या है, उसकी लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट, थिकनेस, ये सारी चीजें हमें चेक करनी होती हैं। जो हम इनको चेक करते हैं, इनको मेजर करते हैं जिससे कि वो, वो सारी सही साइज में बनी है कि नहीं बनी है, है ना, वो एक्यूरेट है या नहीं है। तो ये सब चीजें जो चेक करते हैं, जो मेजर करते हैं, दैट इज कॉल्ड measurement, उसे हम माप कहते हैं। ठीक है, किसी भी पार्ट या जॉब की, ठीक है, किसी भी पार्ट या जॉब की लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट और थिकनेस, उसकी लंबाई, उसकी चौड़ाई, उसकी ऊंचाई यानी कि ठीक है हाइट उसकी, उसकी मोटाई और उसका व्यास डायमीटर, ये जो हम मेजर करते हैं इसी को हम माप कहते हैं। और माप करने के लिए हमें जरूरत किसकी पड़ती है, मेजरिंग टूल्स की। भाई औजार की जरूरत पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी? भाई कोई भी चीज है अगर आपकी, इसको हमें मेजर करना है तो मेजर करने के लिए हमें कुछ टूल्स की जरूरत पड़ेगी, कुछ measurement टूल्स चाहिए होंगे हमें, तो उन्हें हम कहते हैं मेजरिंग टूल्स। तो मेजरिंग टूल्स क्या-क्या हैं, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं ये आपके सामने कुछ मेजरिंग टूल्स दिए हुए हैं। ठीक है, measurement की दो विधियाँ होती हैं मेनली। क्या-क्या विधियाँ होती हैं, डायरेक्ट measurement और इनडायरेक्ट measurement. वैसे इसमें एक कंपेरेटिव measurement और होता है जिसमें से एग्जाम्स में क्वेश्चंस कम ही आए हैं, आ, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। कंपेरेटिव, कंपेरेटिव measurement क्या होता है, इसमें आपको जो कंपेयर करना होता है किसी मास्टरपीस जॉब के, एक मास्टरपीस जॉब मिला होगा, मास्टर जॉब होगा, उस जॉब के डायमेंशंस या उस जॉब से जो आपकी जॉब बनाई है आप लोगों ने, जो पार्ट तैयार किया है, उसको कंपेयर करना है।
That is called comparative measurement वो कहलाता है। डायरेक्ट measurement क्या है? प्रत्यक्ष माप, ठीक है, प्रत्यक्ष माप। प्रत्यक्ष यानी कि जो हम डायरेक्टली मेजर कर सकते हैं सीधे स्केल रूल की सहायता से, वर्नियर कैलिपर और माइक्रोमीटर, ये आपके सामने तीनों दिए हुए हैं। इसमें आप देखेंगे इन तीनों ही पर ग्रेजुएशंस बनी हुई हैं, ठीक है, मार्किंग्स हो रही हैं, नंबर लिखे हुए हैं, नंबर लिखा हुआ है, एक तरफ ये एम एम की मार्किंग है स्केल रूल की अगर हम बात करें, और दूसरी तरफ ये इंचेस में होती है, ठीक है बेटा। तो क्या है ये? ये है ग्रेजुएशंस, इनको हम क्या कहते हैं? इनको कहते हैं ग्रेजुएशंस, ठीक है, इनको कहते हैं ग्रेजुएशंस। अब यहाँ ग्रेजुएशंस हैं, इस पे भी यहाँ थिम्बल पे, इसको हम थिम्बल बोलते हैं, ठीक है, इस थिम्बल पे भी यहाँ ग्रेजुएशंस बनी होती हैं और यहाँ वर्नियर कैलिपर पे भी रीडिंग्स वगैरह दी होती हैं। तो यहाँ से क्या कर रहे हैं, यहाँ से हम डायरेक्टली मेजर कर ले रहे हैं। जैसे ये मान लीजिए पेंसिल है और यहाँ पर मैंने इस पेंसिल को यहाँ फॉर एग्जांपल ये गोलाई जैसे हम यहाँ से चेक कर लिया यहाँ से, ठीक है, तो इस पे हम चेक कर सकते हैं। स्केल से भी आप डायरेक्टली चेक कर सकते हो कितनी की लंबाई है, कितनी चौड़ाई है, ठीक है, यहाँ से चेक हो जाता है। तो ये हो गया डायरेक्ट, यानी कि कम डायरेक्टली हम चेक कर पा रहे हैं, है ना, सीधे प्रकार में। दूसरी तरफ होता है हमारा इनडायरेक्ट measurement. इनडायरेक्ट measurement यानी कि अप्रत्यक्ष माप होती है, जो प्रत्यक्ष नहीं है। प्रत्यक्ष यानी कि डायरेक्टली नहीं कर सकते हैं उसको, आपको क्या करना पड़ेगा, उस माप को ट्रांसफर करना होगा। कैसे ट्रांसफर करना होगा, उसके लिए हमारे पास औजार होते हैं, कैलिपर है, स्ट्रेट एज, ट्राई स्क्वायर वगैरह है। ट्राई स्क्वायर कहीं कहीं पर आपको ट्राई स्क्वायर दिए दिया जाता है जिसमें कि मार्किंग्स होती हैं, लेकिन ज्यादातर आपको ट्राई स्क्वायर जो मिलेंगे उसमें मार्किंग्स वगैरह नहीं होती हैं। तो आप देखेंगे ये कैलिपर्स हैं। कैलिपर्स पे क्या करना होता है आपको, कैलिपर पे जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको बताऊं तो जैसे आ, कोई भी अगर एक हॉली हॉलो सिलेंडर है, है ना, अगर कोई ऐसे मान लीजिए मैंने जो पेंसिल है कोई, ठीक है, इसकी अगर डायमेंशन लेनी है तो हमने यहाँ से डायमेंशन ले लिया, इसका नाप लिया यहाँ से, ठीक है, ऐसे इसका नाप लिया और उसको फिर हम ट्रांसफर करते हैं कहाँ पर, इसको ट्रांसफर करेंगे स्केल की सहायता से हम लोग मेजर करेंगे। तो यहाँ पर आपने जो भी रीडिंग आई थी आप यहाँ से मार्क कर लीजिए और जितना भी आपकी रीडिंग होगी वो यहाँ से आपको मिल जाएगी। तो ये समझ में आया, तो ये अप्रत्यक्ष है, आप यहाँ से इसको मेजर कर रहे हैं और यहाँ से इस साइज को यहाँ पर स्केल पर आप चेक करते हैं कि कितनी उसकी रीडिंग है। सो दीस आई होप ये आपको क्लियर हुआ होगा measurement क्या है, मेजरिंग टूल्स measurement क्या है और उसकी क्या विधियाँ हैं, डायरेक्ट measurement, इनडायरेक्ट measurement. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं क्या है।
नेक्स्ट अब हम बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ मेजरमेंट्स की। टाइप्स ऑफ मेजरमेंट्स यानी कि माप के प्रकार क्या क्या है। तो माप के प्रकार में मुख्यतः चार प्रकार के माप के प्रकार होते हैं। क्या है? लीनियर measurement, जिसको कि लंबाई के माप कहते हैं, एंगुलर measurement, कोण वाले माप, third is radial measurement, radial माप, और fourth is flat surface measurement, समतल सतह के माप। बारी बारी से हम सबके बारे में पढ़ेंगे। क्या होता है लीनियर measurement, क्या होता है एंगुलर measurement, रेडियल measurement क्या है, फ्लैट सरफेस measurement क्या है। अब देखिए लीनियर measurement की बात करते हैं। लीनियर measurement यानी कि जो सीधी रेखा में measurement लिया जाता है, ठीक है, सीधी रेखा में measurement जो लिया जाता है वो होता है लीनियर measurement. लेंथ के माप करते हैं। उसके लिए हम लोगों ने देखा था मेनली जो यूज किए जाते हैं स्टील रूल, वर्नियर कैलिपर और माइक्रोमीटर है, जिससे कि हम लीनियर measurement ले सकते हैं, लंबाई में माप ले सकते हैं, उसकी लंबाई चेक कर सकते हैं, मोटाई, ऊंचाई वगैरह, उसका डायमीटर भी चेक कर सकते हैं हम लोग वैसे। और एंगुलर measurement, कोण वाले माप, जहां भी देखिए दो लाइनें यहाँ मिलती हैं तो ये जो होता है ये आपका कोण कहलाता है, ठीक है, ये क्या कहलाता है? कोण कहलाता है। इसको एंगल को अगर हमें चेक करना हो तो उसके लिए कुछ डिवाइसेस हैं, कॉम्बिनेशन सेट होता है, यूनिवर्सल बेवल प्रोटेक्टर होते हैं, बेवल प्रोटेक्टर होते हैं, ठीक है। तो प्रोटेक्टर तो आप वैसे भी जानते हैं, प्रोटेक्टर क्या होता है, चांदा आपने सुना होगा, है ना, इसको क्या कहते हैं? चांदा। चांदा किस लिए होता है? एंगल मेजर करने के लिए, कोण को मापने के लिए हम लोग चांदे का प्रयोग करते हैं। तो उसी प्रकार से यूनिवर्सल बेवल प्रोटेक्टर होता है। इन सब के बारे में हम लोग बारी बारी से आगे पढ़ेंगे, आगे आपके आगे सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। चलो अब रेडियल measurement की बात करते हैं। रेडियल measurement यानी कि हमें रेडियस, रेडियल measurement लेना है किसी चीज का व्यास, और जैसे मान लीजिए ये चीज मेजर करनी है, हमें रेडियस मेजर करना हो, ठीक है, उसका डायमीटर मेजर करना हो, तो उसके लिए हम कहते हैं रेडियल measurement. रेडियल measurement के लिए हमें क्या चीज, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल ये पेंसिल है, तो पेंसिल का डायमीटर मुझे चेक करना है, है ना, इसकी डायमीटर अगर मैं व्यास चेक करूंगा तो हम किसके लिए यूज करते हैं, क्या चीज यूज करेंगे, इसके लिए हम लोग रिंग गेज का यूज कर रहे हैं, है ना, रिंग गेज यूज किया जाता है, रेडियस गेज यूज किया जाता है, प्लग गेज वगैरह यूज किए जाते हैं। आपको अभी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अभी केवल आप नाम समझिए, नाम सुनिए कौन कौन से नाम हैं, और इससे बस फेमिलियर हो जाइए एक बार, ठीक है। आप जब आगे देखेंगे, आगे हम लोग सब चीज के बारे में एक एक करके हर चीज के बारे में एक्सप्लेनेशन पूरा कायदे में देखेंगे, ठीक है। फोर्थ देखते हैं फ्लैट सरफेस measurement, समतल सतह का माप। समतल सतह का माप यानी कि कोई भी अगर सरफेस है, उस सरफेस कितना रफ है, वो कर्व है उसमें कि नहीं है, ये चीजें हम लोग चेक करते हैं। सरफेस समतल है या नहीं है, इसको चेक करने के लिए हम जो विधि करते हैं that is flat surface measurement. तो उसमें इसके लिए हम लोग यूज करते हैं सरफेस प्लेट का, ठीक है। डायल टेस्ट इंडिकेटर भी यूज किया जाता है जो कि सरफेस को बताता है कि ये कितना स्मूथ सरफेस और सॉरी एक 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 प्लेन सरफेस है या नहीं है, ठीक है। Now let us talk about the type of measuring instrument. Measuring instrument यानी कि मापन औजार के प्रकार, ठीक है। जो आपके मापक यंत्र हैं उनके प्रकार कितने होते हैं। तो टाइप ऑफ मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स की अगर हम बात करें तो एक तो होता है ऑर्डिनरी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स और दूसरा होता है बेटा प्रिसीजन मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट। साधारण मापन यंत्र होते हैं और होते हैं सूक्ष्म मापी मापन यंत्र। तो क्या क्या डिफरेंस इसमें, डिफरेंस क्या होता है भाई? ऑर्डिनरी साधारण क्या है और प्रिसीजन क्या है? साधारण वो है जिसमें कि देखिए दो प्रकार के सिस्टम तो आपको मालूम ही है, आगे हम लोग देख लेंगे इसमें मैट्रिक सिस्टम और एक ब्रिटिश पद्धति होती है, ठीक है। एक होती है मैट्रिक और दूसरी होती है ब्रिटिश, ठीक है बेटा, ब्रिटिश, दो पद्धति होती है। तो मैट्रिक सिस्टम में जो हमारा मैट्रिक सिस्टम होता है जिसमें कि एम के एस बोलते हैं, मीटर, किलोग्राम और सेकेंड, ठीक है, एम के एस। तो इस पद्धति के द्वारा मैट्रिक सिस्टम में पॉइंट फाइव एम एम अगर उसकी लीस्ट काउंट है, न्यूनतम माप इससे लिया जा सकता है, that is called the point five M M. Point five M M अगर हम माप ले सकते हैं मैट्रिक सिस्टम में, और ब्रिटिश सिस्टम में one by sixty four inch यानी कि एक बटे चौसठ इंच न्यूनतम माप लिया लिया जा सकता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? ऑर्डिनरी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स। क्लियर है? इसके लिए हम लोग स्टील रूल का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक एग्जाम्पल के तौर पे ले सकते हैं, स्टील रूल है हमारा, ठीक है। सेकंड प्रिसीजन मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट सूक्ष्म मापी यंत्र होते हैं। सूक्ष्म मापी मतलब जो आ, कम से कम एक सूक्ष्म मापी मतलब ज्यादा एक्यूरेट, ठीक है, काफी प्रिसीजन और एक्यूरेटली, बहुत एक्यूरेसी के साथ में हम लोग चेक कर सकते हैं इनसे। तो इसके लिए आपका न्यूनतम जो measurement है वो point zero one M M लिया जा सकता है, point zero one M M metric system में, और point zero zero one inch in British system, ठीक है। ब्रिटिश पद्धति के हिसाब से point zero zero one M M वो इंच, और यहाँ पर हम लोग लेते हैं point zero one M M, ठीक है। ये क्लियर है बेटा? तो ये हो गया आपका मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स। ओके, तो बेटा ये तो हो गए आपके मेजरमेंट्स, आपकी विधियाँ जो हैं मेजरमेंट्स की, एक बार फिर से क्लियर कर लेते हैं। एक हो गया measurement, measurement, measurement के बाद में उसकी विधियाँ क्या-क्या हैं, कौन से इंस्ट्रूमेंट्स हम लोग यूज करते हैं, टाइप ऑफ मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स कितने हैं, ऑर्डिनरी एक होता है, एक प्रेसिजन मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट होता है, और टाइप ऑफ measurement में अगर हम ले रहे हैं तो लीनियर measurement हो गया, एंगुलर measurement हो है, रेडियल measurement है और फ्लैट सरफेस measurement है। तो ये चीज क्लियर है आप लोगों को कि क्या हो गया measurement, ठीक है। इसके बाद अब हम नेक्स्ट क्लास में क्या करेंगे, अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखेंगे कि कैलिपर्स क्या होते हैं, ठीक है, और कितने प्रकार के होते हैं, किस बेसिस पे उनको विभाजित किया जाता है, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। Okay, thank you very much.